स्टाप्लस की शोवेक ब्रहम सर्वगुंड संपन में काफी जादा ड्रामा देखने को मिल रहा है जहां आप देखेंगे कि कैसे काफ्या आगी है वापस जिहां जब जान्वी को इस बार में पता चलता है तो जान्वी के तो होश ही उड़ जाते हैं मही कबीर का विश्वास है जिसने काव्या को एक बार फिर पीके मितल हाउस मिला दिया है मही कबीर को इस बात की चिंटा खाए जा रही है कि आखिरकार वो इनसान कौन है जो पीके मितल के स्टडी रूम में उस रात गया था और कबीर कावया से बात करते हुए बताता है कि कैसे द्रूब भया की शादी के पहले वो लोग काफी जादा खुश रहते थे और उनके पापा का behavior भी काफी जादा अच्छा हुआ करता था कबीर के इस बात से जानली पूशने लगती है तो आखिरकार ऐसा क्या हो गया कि सब कुछ बदल गया जिसकर कबीर कावया को कहता है कि उसे जानली भावी पर शक नहीं करना चाहिए वो जानली भावी की तारीफ में कहता है कि उनकी आने के बाद घर का situation समला तो है लेकिन कहीं न कहीं न कहीं उनके पापा का behavior कापी जादा बदल गया है वही कबीर कावया को कहता है कि उन्हें उस रूम में जाकर उस लैपटॉप का वीडियो चेक करना चाहिए लेकिन इसके पहले वहाँ जानली पहुँच जाती है जो सारे footage डिलीट कर देती है पीके में तको पता चल जाता है कि कावया और कभीर गये थे उनके कमरे में वही शोग के आने वल एपिसोड में आप देखेंगे कि कावया के हाथ लग गई है पूजा शर्मा यानिकी जान्री की तस्वीर वेल कावया इस तस्वीर को देखने के बाद काफी जाता सोच में पढ़ जाती है वेल सच्चाए जानने के लिए कावया किस हद तक जाएगी ये देखना होगा काफी मज़ेदार टेलेविशन की लेटस न्यूज और गॉसिप के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें